हमारा जो मीटर में जो ब्लिंकिंग का जो सिस्टम था, जो इसमें कॉलिंग आ रही थी, वो अभी बंद हो चुकी है। एक बार दोबारा आपको करके दिखाते हैं। तो आज की वीडियो में हम आपका एक ऐसा भ्रम दूर करने वाले हैं जो कि बहुत सारे यूट्यूबर ने पैदा कर रखा है कि हम earthing से बिजली की चोरी कर सकते हैं, बिजली का बिल कम कर सकते हैं। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, आप भ्रम में मत पड़िए। हाँ, earthing आपकी सेफ्टी के लिए ज़रूरी है। आपके घर में जो इलेक्ट्रिकल प्रोडक्ट है उसमें अगर आप earthing की वायर लगाते हो, कनेक्ट करते हो, तो आपके घर में जो बिजली के करंट लगते हैं उससे आप बच सकते हो। लेकिन कोई बिल का कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा दोस्तों। इसके लिए हम आपको प्रैक्टिकल करके दिखा रहे हैं। ये देखिए, ये मेन मीटर में वायर गई हुई है और ये मेन मीटर से आउटपुट जो है वो निकली गई है। ठीक है दोस्तों, बोर्ड में पावर सप्लाई है। अभी हम क्या करेंगे, जो न्यूट्रल की वायर इस बोर्ड में गई हुई है उस न्यूट्रल की वायर को मेन मीटर में से हटा लेंगे। पावर सप्लाई देखिए दोस्तों बंद हो गई है। अभी हम क्या करेंगे, जो ये earthing है, ये प्रॉपर earthing है दोस्तों, इस earthing को हम इस न्यूट्रल की वायर के साथ अटैच करेंगे जो आउटपुट लगी हुई थी इस मीटर में। ठीक है, ये देखिए, जैसे ही हमने इस वायर को कनेक्ट किया है, जो हमारा इस बोर्ड में मीटर लगा हुआ था, डिजिटल मीटर, उसमें पावर की सप्लाई आ गई है। ठीक है, अभी हम इसको एक बार यहीं रख देते हैं और आपको एक आयरन जो प्रेस होती है उसको चला के दिखाते हैं। ये देखिए, प्रेस में इंडिकेटर आ गया दोस्तों, यहाँ पर एम्पेयर आ गया, यहाँ पर वोल्ट है। लेकिन आप गौर कीजिए इस चीज़ पे, जो हमारा सब मीटर है या मीटर है, वो मीटर केवल एक वायर से बिल्कुल अच्छी तरह से ब्लिंक कर रहा है दोस्तों। तो आप किसी के झांसे में मत आइए। आप earthing इसलिए करवाइए कि आपके घर की सेफ्टी रहे, आपके घर में जो प्रोडक्ट है वो सेफ चले। bijli chori के मकसद से earthing मत करवाएं, क्योंकि earthing से कभी भी बिजली का बिल जो है वो कम नहीं होता है। ये देखिए, मीटर जो है वो ब्लिंक कर रहा है दोस्तों, प्रेस भी चल रही है इसलिए मीटर ब्लिंक कर रहा है। जैसे हमने स्विच ऑफ किया है, हमारा जो मीटर में जो ब्लिंकिंग का जो सिस्टम था, जो इसमें कॉलिंग आ रही थी, वो अभी बंद हो चुकी है। एक बार दोबारा आपको करके दिखाते हैं। ये देखिए, ठीक है दोस्तों, तो ऐसा कुछ नहीं है, ये सब मिथ है, भ्रम है कि earthing की वायर अगर हम न्यूट्रल में लगाते हैं तो बिजली का बिल कम आएगा। दोस्तों, जानकारी आपको कैसी लगी या कमेंट करके बताएं, अच्छी लगी तो शेयर करें और किसी भी प्रकार के भ्रम में ना पड़े। bijli chori करना बिल्कुल गलत बात है, अपराध है। धन्यवाद।